क्वेश्चन देखो चार, तीन नंबर। तीन नंबर भी ये आपका, अगर इसे y मानते हो ना तो ये भी आपका फॉर्मूला है टू टेन इनवर्स एक्स का ही, ठीक है? ये भी आपका तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे, वही पहले नंबर में जो आंसर आया था, वही आ जाएगा, ठीक है? ये बन जाएगा। चार नंबर इसका देखो, मान लेते हैं इसे y बराबर में सेक इनवर्स जो दिया हुआ है one by four x cube minus में थ्री एक्स। अच्छा यहाँ पे भी पुट करके आप बना सकते हो, ठीक है? कॉस थीटा पुट करोगे तब भी हो जाएगा, ठीक है? और नहीं तो मैं यहाँ पे देखो क्या करता हूँ, सेक इनवर्स है तो इसको कॉस में बदल देता हूँ, तो कॉस इनवर्स ये पलट जाएगा ना, जानते हैं ना हम लोग कि cos inverse x equal to होता है sec inverse one by x होता है ना जी। चलिए तो वही कर रहा हूं मैं, यहाँ हो जाएगा cos inverse four x cube minus में थ्री एक्स, ये पलट गया। चलिए अब देखो तो यहाँ पर मैं देखूं तो यह फॉर्मूला है किसका, थ्री कॉस इनवर्स एक्स का। अब सीधे डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो d y by d x बराबर थ्री इंटू में minus one by root under one minus x square, यानी कि minus three by root under one minus x square आपका आंसर आ गया। समझ गए ना? चलिए क्वेश्चन नंबर।